Hello everyone, welcome back to As Neet. तो आज की वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं जो एनएमसी की तरफ से एक नया नोटिस रिलीज हुआ है। अगर आपने चेक कर लिया अच्छी बात है, वरना मैं तो आपको बताने के लिए हूँ ही। जो भी नई अपडेट्स आती हैं वो आपको इस चैनल के ऊपर जरूर देखने को मिल जाती हैं। तो कैसे हो सकता है कि आपको ये वाली अपडेट्स हम आपको नहीं दें। तो एनएमसी की तरफ से एक नया notice for special stray vacancy round या फिर राउंड सिक्स इसको बोल सकते हैं, वो रिजल्ट और उसके साथ साथ रिजल्ट कब तक आने की चांसेज हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। एक अच्छी खबर आप सभी के लिए, उन स्टूडेंट्स के लिए, कुछ के लिए है अच्छी न्यूज़, वो क्या है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। खुशखबरी होने वाली है। इसके साथ साथ रिजल्ट का वेट तो सब कर ही रहे होंगे, लेकिन अगर आप इस चैनल पे हो तो आपको हर एक वो इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। काफ़ी ज़्यादा बच्चे पूछ रहे थे कि सर रिजल्ट कब तक आएगा, तो आप अगर इस चैनल पे हो, हमारे सब्सक्राइबर हो, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत है नहीं। आप ये टेंशन हमारे ऊपर छोड़ दो। आप सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके रखो और बेल आइकन को प्रेस करके रखो। बाकी काम हमारा है आपको एक हर एक अपडेट्स देने का, प्रोवाइड करवाने का। बाकी जो आप काम कर रहे हो वो कंटिन्यू आप करते रहो, हम आपको अपडेट दे देंगे। तो इसके लिए आप नो टेंशन रहो, आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो I hope कि आप जरूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करोगे वीडियो को। जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर किया करो। जितने भी ग्रुप्स आप यूज़ करते हो व्हाट्सएप पे, जितने भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो, प्लीज़ वीडियो को शेयर किया करो और सब्सक्राइब किया करो, लाइक कर दिया करो चैनल को, ताकि हमारा भी कॉन्फिडेंस बूस्ट हो। आपके एक और लाइक, एक लाइक और सब्सक्राइब से हमारा बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है और हम आपको इसी तरीके से अपडेट करते रहेंगे हर एक चीज़ के बारे में। तो मैं आपको वो नोटिस भी चेक करवाऊंगा इस वीडियो के अंदर, और उस नोटिस के अंदर भी कुछ मिस इन्फॉर्मेशंस हैं, बट अब मुझे आपको बताना ज़रूरी है कि क्या इन्फॉर्मेशन है और क्या मिस लग रही है, वो मैं इस वीडियो में आपको समझा दूंगा, क्लियर कर दूंगा। इसके अलावा जो जो चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं कि क्या क्या चीज़ें हैं। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो, उससे पहले लाइक और सब्सक्राइब कर देना चैनल को अगर नए हो तो। तो स्टार्ट, चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो बात करें Neet counseling 2023 के लिए एनएमसी की तरफ से आज एक नया नोटिस जारी किया गया है, जिसमें आपके लिए एक अच्छी खबर है। लेकिन अच्छी खबर होने के साथ साथ जो एनएमसी के नोटिस के अंदर इंफॉर्मेशन है वो सारी आप सब पढ़ोगे तो आपको समझ आएगी, लेकिन उसके बाद में जो चीज़ लिखी हुई है उसके बारे में, यानी कि जो शेड्यूल है वो वही पुराने वाला दिया गया है जो कि पहले था, जो कि मैंने आपको आपके लिए शेयर किया हुआ है। जिन्होंने देख लिया ऑब्वियसली आपने देखा ही होगा, तभी आप इन चीज़ों के बारे में कंसर्न होंगे। तो वही शेड्यूल सेम है, लेकिन जो एनएमसी ने डेट है कैंडिडेट्स को ज्वाइन करने की वो एक्सटेंड कर दी है। वो कब तक एक्सटेंड की है वो आपको नोटिस में देखने को मिल जाएगा, बाकी मैं आपको समझा दूंगा। तो अभी भी सभी पेरेंट्स और स्टूडेंट्स को रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, सारे स्टूडेंट्स और पेरेंट्स की रिजल्ट कब तक डिक्लेयर होगा, क्योंकि लास्ट डेट तो आज ही की थी, यानी कि कल की थी एट की, कि आठ और नवंबर को आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। लेकिन आपको पता है कि वो नोटिस जो कि सात तारीख को रिलीज किया गया था एनएमसी की तरफ से कि सात तारीख को भी आप रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग कर सकते हो।
और पेमेंट भी कर सकते हो, चॉइस लॉकिंग कर सकते हो, वो जो कि मैंने आपको अपडेट करके बता दिया था। तो सात तारीख को अगर ये चीज़ें हुई थी तो आठ को तो जो रिजल्ट है वो आने का कोई चांस ही नहीं बनता था, जो कि मैंने आपको वो भी अपडेट कर वीडियो बना के अपडेट कर दिया था। तो उससे आपको काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलती होगी। अगर आप इस चैनल पे हो तो आपको सारी अपडेट्स टाइम टू टाइम पे मिलती रहेंगी, जो कि मैंने पहले भी आपको बताया। तो लाइक और सब्सक्राइब कर लेना, लेकिन उससे पहले एक बार आप ये नोटिस चेक कर लो कि एनएमसी की तरफ से क्या नोटिस आया था और उसको आप अच्छे से पढ़ लेना पॉज करके। हालांकि मैंने अच्छे से उसको दिखाया है आपको, तो मेरी आवाज़ अभी नहीं आएगी उसमें, बट आप उसको चेक कर लो। उसके बाद में मैं आपको आगे की बताता हूँ कि इसमें लेकिन क्यों लिखा हुआ है कि अच्छी खबर है लेकिन क्या इसमें न्यूज़ है वो बताता हूँ आगे। अभी आप देखो कि नोटिस में क्या है।
तो NOTICE आपने देखा, तो NOTICE की लास्ट लाइन आपने ज़रूर पढ़ी होगी, बाकी तो आपको समझ में आ ही गया होगा। डिटेल से मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगा, आपको जो मेन पॉइंट है वो समझाता हूँ कि the schedule for opening of portal for uploading joint candidate has been extended up to 20 November 2023। तो कुछ स्टूडेंट्स थे जिन्होंने, जब मैंने कल का वीडियो बनाया था तब बताया था कि अभी जो रजिस्ट्रेशन है वो डिले हो गए हैं, आपको टाइम ज़्यादा दिया गया है रजिस्ट्रेशन करने का, चॉइस फिलिंग का, और अब डिले हो रहा है RESULT आने में भी। तो काफ़ी ज़्यादा बच्चे पूछ रहे थे कि सर फिर काफ़ी ज़्यादा दूर अगर हमारा जो है रिपोर्टिंग हो जाएगी, कॉलेज हमें दूर अलॉट हो जाता है तो हम वहाँ पर रिपोर्टिंग कैसे कर पाएंगे, क्योंकि वो तो दूर हो जाएगा तो हमारे पास टाइम कम रहेगा, तो किस तरीके से हम वहाँ पर रिपोर्टिंग कर पाएंगे। तो सबसे अच्छी खबर आपके लिए यही है कि आपको ट्वेंटी ऑफ नवंबर 2023 तक इसको बढ़ा दिया गया है, एक्सटेंड कर दिया गया है, जो कि पहले फिफ्टींथ ऑफ नवंबर थी, लेकिन आज 9 नवंबर तो हो ही चुका है। बट क्या हो चुका है कि अगर अभी RESULT आता भी है तो आप इमीडिएटली तो कुछ कर नहीं पाओगे, आज का दिन तो आपका वेस्ट ही होने वाला है। तो डेफिनेटली आप आज का दिन तो इसको तो काउंट करो ही मत, क्योंकि कल 10 हो जाएगी। तो जैसे कोई RESULT आता है आज तो कल, कल से आप प्लानिंग कर पाओगे हर एक चीज़ की, तो इसको आप समझ पा रहे होंगे। तो अच्छी बात तो ये है। लेकिन अभी डिस्कस करते हैं कि मैंने वहाँ पर लेकिन क्यों लिखा हुआ था कि इसका क्या रीजन है ये डिले होने, अगर ये एक्सटेंड तो हो गया है लेकिन प्रॉब्लम क्या हो सकती है। ये तो अच्छी खबर है सबके लिए, चलो बहुत अच्छी बात है कि आपने रिपोर्टिंग का टाइम इंक्रीज कर दिया, वो अच्छी बात है। बट बात यह है कि यहाँ पर कुछ पॉइंट्स मैंने और लिखे हुए हैं कि एनएमसी ने ये NOTICE देके ये तो कंफर्म कर दिया है कि RESULT में डिले होगा, ये तो आपको समझ में आ ही गया, जो कि मैंने कल भी आपको बता दिया। लेकिन शेड्यूल वही अपलोड किया गया है जो कि आपने अभी NOTICE में चेक किया कि शेड्यूल वही है पुराने वाला एज इट इज, उसमें कोई चेंज नहीं है। वही चॉइस लॉकिंग या फिर चॉइस फिलिंग अब जब तक रजिस्ट्रेशन से लेके चॉइस फिलिंग आप कर सकते हो, कितने तक, थर्टी ऑफ अक्टूबर से लेके फिफ्थ ऑफ सितंबर तक, सॉरी नवंबर तक 2023 तक आपकी जो रिपोर्टिंग करनी होगी आपको फिफ्टींथ नवंबर तक करनी होगी, RESULT आपको 8 को आएगा। वही चीज़ें सारी है आपके सामने जो कि आपने NOTICE में चेक की। लेकिन बात करें RESULT की तो कुछ इसमें समझ में नहीं आ रहा है कि अभी तक अपलोड होगा या फिर नहीं होगा, क्योंकि इसी कोई न्यूज़ आ भी नहीं रही है। तो आपसे ज़्यादा परेशान तो मैं हूँ, मैं पता नहीं कितनी बार दिन में इस ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करके चेक करता हूँ कि कहीं RESULT डिक्लेयर नहीं हो गया है। तो जैसे डिक्लेयर होगा तो आप अगर इस चैनल पे हो तो आप निश्चिंत रहो, हम आपको ज़रूर वीडियो बना के अपडेट करेंगे कि RESULT कब डिक्लेयर होगा। तो RESULT की तो एक बार छोड़ो, लेकिन अभी फ़िलहाल जो इसमें शेड्यूल आया है तो जब यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि ट्वेंटी ऑफ नवंबर तक आप ज्वाइनिंग कर सकते हो, किसी भी कॉलेज में रिपोर्टिंग कर सकते हो, लेकिन वहाँ पर जो शेड्यूल है उसमें वो चीज़ ऐड क्यों नहीं की गई है, उसमें वही सेम पुराने वाला क्यों शेड्यूल दिया गया है, ये कुछ समझ नहीं आया। अगर आपके पास कोई अपडेट है तो आप मुझे ज़रूर बता सकते हो।
बाकी मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आई, बट हाँ इस बात को तो अपन मान सकते हैं कि हाँ रिपोर्टिंग तो उनको डिले करनी ही थी, जो कि अच्छी बात है। लेकिन ये शेड्यूल पुराने वाला, तो इसमें भी तो आप पंद्रह की जगह ट्वेंटी कर सकते थे नवंबर, लेकिन क्यों नहीं की गई इसका मुझे समझ नहीं आया। तो I hope कि कुछ अच्छी पॉजिटिव न्यूज सामने आए, लेकिन अभी फिलहाल जो अपडेट्स थी मैंने आपको बता दी हैं। रिजल्ट जैसे डिक्लेयर होगा हम आपके लिए वीडियो बना के अपडेट कर देंगे। तो आप जो भी पढ़ाई कर रहे हो दो हज़ार चौबीस के लिए या फिर तेईस के लिए या फिर परेशान हो, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस चैनल पे हो, सब्सक्राइब किया हुआ है, बेल आइकन को प्रेस किया हुआ है, तो फिर आप नो टेंशन रहो, हम आपको हर वो एक अपडेट देंगे जो आपके लिए ज़रूरी होगी आपके एडमिशन से रिलेटेड। तो बस आपको लाइक सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन को प्रेस करके रखना है, बाकी हम अपडेट आपको दे देंगे। बाकी अभी के लिए जो अपडेट आई है मैंने आपको बता दी है, शेयर कर दी है। इसके अलावा आपके कोई डाउट्स हैं, कमेंट हैं, तो ज़रूर आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी है तो नीचे इंस्टाग्राम का लिंक भी गिवन है, तो आप डीएम करके भी चीज़ों को पूछ सकते हो। तो I hope कि आपको ये चीज़ें समझ आ गई होंगी। तो रिजल्ट की बात करें तो जैसे डिक्लेयर होगा हम आपको बता देंगे, परेशान होने की ज़रूरत है नहीं। तो I hope कि मैंने सारे पॉइंट्स आपके क्लियर किए होंगे, आपको समझ आया होगा। अगर हमारे चैनल्स पसंद आते हैं, वीडियोस पसंद आते हैं, तो सब्सक्राइब कर देना, सपोर्ट कर देना हमें भी थोड़ा, और लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कर देना। मिलते हैं नए अपडेट नई वीडियो के साथ। जय हिंद।